Hello students, I hope you are doing good. आज हम एक नए यूनिट के साथ शुरुआत करने जा रहे हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। भले ही आप उसे ट्वेल्थ के उससे देखें या तो फिर आप नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, दोनों में ही ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इस यूनिट के अंदर आपके तीन इम्पोर्टेंट चैप्टर्स आते हैं। पहला है principles of inheritance and variation, second है आपका मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस और थर्ड है आपका एवोल्यूशन। तो आज की क्लास में हम सबसे पहले स्टार्ट करने जा रहे हैं with the principles of inheritance and variation. ठीक है, तो हम बेसिक पॉइंट्स इस चैप्टर में समझेंगे कि जेनेटिक्स होता क्या है। ठीक है, इसको समझने की हम कोशिश करेंगे और इसके सब पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। ठीक है, अब देखिए, ध्यान दीजिए आपके हैंड रिटन कॉपी के ऊपर जेनेटिक्स इस टर्म पे थोड़ा ध्यान दीजिए क्योंकि इसी यूनिट को भी हम डील करने वाले हैं। जेनेटिक्स मतलब स्टडी ऑफ जीन्स, ठीक है, हेरिडिटरी और जीन्स की स्टडी। ठीक है, अब देखिए इसके अंदर जो हमारा पहला चैप्टर है that is principle of inheritance and variation. इसमें जो एक पहला हम एक टर्म डिस्कस करने वाले हैं that is your heredity. Heredity, अब देखिए एक किसी भी अगर आप लड़के को देखेंगे मान लीजिए, तो उसके कुछ फीचर्स उसके पापा से आए होंगे, कुछ फीचर्स उसके मम्मी से आए होंगे, कुछ फीचर्स उसके दादा दादी से आए होंगे और कुछ फीचर्स उसके नाना नानी से आए होंगे। तो ये क्या है, अगर कोई भी पेरेंट या तो एंसेस्टर्स, पूर्वज, अपने कैरेक्टर्स अगर अपने अगली जनरेशन या पीढ़ी में डालते हैं तो इसे हम कहते हैं हेरिडिटी। ठीक है, तो अगर आप एक लड़का, अगर आप एक लड़का देखेंगे एकदम सिमिलर सेम कॉपी नहीं होता है, वो क्लोन्स नहीं होते, रोबोट्स नहीं होते कि बिल्कुल एकदम अपने पापा जैसे ही दिखेंगे या तो बिल्कुल एकदम अपने मम्मी जैसे ही दिखेंगे। कुछ कैरेक्टर पापा से आ सकता है, कुछ कैरेक्टर माँ से आ सकता है, कुछ कैरेक्टर अपने और पूर्वजों से आ सकता है। ठीक है, अब देखिए हो सकता है बहुत सारे कैरेक्टर्स आए माँ बाप से, लेकिन मान लीजिए हो सकता है आई कलर, सभी माँ बाप में दोनों का ही आईज का कलर है ब्राउन, लेकिन बच्चे का कलर हो गया आईज का ब्लू या तो ग्रीन, जो कि थोड़ा सा नॉर्मल से अलग है। तो आप सोचेंगे तब तो ये इनका बेटा ही नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होता। ऐसा ये इसलिए हुआ होगा क्योंकि उनके खानदान में किसी का वो रंग रहा होगा आईज का, इसीलिए वो ट्रेट खानदान के किसी भी एक इंसान से जीन्स का पास वो मतलब दादा दादी नाना नानी या और भी पिछले जो जनरेशन्स हैं उनसे आया होगा, इसीलिए आई का कलर ब्लू आया है। ठीक है, ये समझ आया। अब आप कॉपी नहीं है, लेकिन अगर आप खड़े होंगे अपने घर वालों के साथ तो लोग देख के कह सकेंगे हाँ ये इसी परिवार का है। कैसे पता चलेगा? क्योंकि ट्रेट्स जो हैं वो पास होते हैं एक कनेक्शन के थ्रू, एक ट्री के थ्रू, ठीक है। तो heredity is the passing of traits from parents and ancestors. देखिए यहाँ पे भी वही लिखा मैंने, पेरेंट्स मतलब माँ बाप से या तो या तो पूर्वजों से, ठीक है। ज़रूरी नहीं है सारे ट्रेट्स माँ बाप से ही आएंगे, उस फैमिली ट्री के अंदर जो और पिछले पूर्वज थे उनसे भी आ सकते हैं, ठीक है, टू their offsprings. और अगला जो है आपका डेफिनेशन, that is genetics. यही जो पास होता है कैरेक्टर माँ बाप से आता है, एंसेस्टर से आता है, यही जो पासिंग चल रहा है, इसी की स्टडी को हम कहते हैं जेनेटिक्स, ठीक है। तो genetics is the study of heredity, ठीक है। I hope आपको दोनों स्टेटमेंट्स क्लियर है। पर अब बात ये होती है, ये टर्म जेनेटिक्स, इसको जन्म किसने दिया, इसके बारे में रिसर्च किसने किया, ठीक है। तो इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को जानने की हम कोशिश करते हैं, ठीक है। तो अगर आप, हम हैंड रिटन कॉपी को साइड रख के ज़रा इस बारे में बात करेंगे। जेनेटिक्स, ठीक है, इसके जो फादर थे, मतलब इसको जो ढूंढने वाले, इसको जो जन्म देने वाले थे, वो that was Gregor Johann Mendel और ग्रिगोर जे मेंडल, ऐसा भी लिखा हुआ आपको मिल सकता है, ठीक है। इनका जन्म हुआ था 22 जुलाई 1822। ये इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नॉर्मली हम ऐसे डेट्स याद नहीं करते, लेकिन कुछ डेट्स आपके बायोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो डेथ और बर्थ मेंडल का दोनों ही आपको याद करना है। अब मेंडल ने ही खोज की थी, इसीलिए जेनेटिक्स को हम मेंडेलियन जेनेटिक्स भी कहते हैं, ठीक है। तो देखिए जो मेंडल थे वो थे मैथमेटिशियन, ठीक है। फिर सवाल आपको दिमाग में आना चाहिए कि मैथमेटिशियन है, इन्होंने बायोलॉजी के हिस्सों पे कैसे काम कर दिया। तो पुराने ज़माने में, एक तो 1822 में इनका जन्म हुआ था, तो इनको एज अ प्रीस्ट, ठीक है, जैसे पंडित वगैरह होते हैं ना, एज अ प्रीस्ट इन्हें एक चर्च में इनकी ड्यूटी थी, इनको वहाँ पे प्रीस्ट रखा गया था, ठीक है। तो प्रीस्ट की लाइफ तो बहुत ही सोबर, सिंपल, ज़्यादा कुछ उन्हें करना नहीं होता काम, भगवान में ही समय देना है पूरा। तो जो चर्च में उनकी ड्यूटी थी, उनका, उनकी नौकरी थी, उसके पीछे बहुत ही खुला मैदान था, बहुत ही ओपन स्पेस था। तो वहाँ पे क्या किया मेंडल ने कि पी प्लांट, पाइसम सटाइवम, इसको ग्रो करना शुरू किया। अब पाइसम सटाइवम ग्रो करते करते छः से सात साल, किन्हीं बुक्स में आपको सिक्स इयर्स मिलेगा, किन्हीं बुक्स में आपको सेवन इयर्स भी मिल सकता है।
तो उन्होंने पी प्लांट ग्रो करना शुरू किया, ठीक है। तो पी प्लांट ग्रो किया तो उसके बहुत सारे ऑफस्प्रिंग्स मिले उन्हें, तो उसी से उन्हें काफ़ी इंटरेस्ट जागना शुरू हुआ पी प्लांट पे। तो छः से सात साल का उन्होंने वर्क किया उसके ऊपर, पर उनकी डेथ हो गई 1884 में, ठीक है। डेथ तक ये एक्सेप्ट, उनकी जो थ्योरीज थी, उनके जो लॉज थे, उसको एक्सेप्ट नहीं किया गया था। इसका भी हम कारण जानेंगे, ठीक है। लेकिन उनके डेथ के, उनके मरने के 16 साल बाद तीन साइंटिस्ट साइंटिस्ट का सेट आया जिन्होंने दोबारा से इसे रीडिस्कवर किया और उसके बताया सभी को कि हाँ नहीं, ये बहुत ही अच्छे सही लॉज हैं, हम इसे मान सकते हैं, ठीक है। तो ये है इसकी हिस्ट्री, ठीक है। आपको ये आराम से ये याद रखनी चाहिए क्योंकि ये आपके five to ten mark question में आ सकता है। तो the father of genetics was Gregor Johann Mendel, Gregor J Mendel, ठीक है। इनका जन्म हुआ था 22 जुलाई को 1822 में। इन्होंने छः साल का काम किया था पाइसम सटाइवम पे। पाइसम सटाइवम क्या होता है? पी प्लांट होता है, ठीक है। इनकी डेथ हो गई थी 1884 में। इनके मरने के 16 साल बाद, 16 इयर्स बाद, that is in 1900, his work was not accepted early on, but 16 years after his death, 16 साल मरने के बाद, that is in 1900, इनका वर्क को दोबारा से स्टडी किया गया था, जिसकी वजह से एक्सेप्ट हुआ ये तीन साइंटिस्ट की वजह से, that was Hugo de Vries, Correns and Tschermak, ठीक है। सो I hope आपको हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो काफ़ी क्लियर है और ये सारी चीज़ें काफ़ी इम्पोर्टेंट है, आपको ये याद होनी ही चाहिए, ठीक है, क्योंकि एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट है और long note question point of view से भी ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट हैंड रिटन कॉपी में हम पढ़ने की कोशिश करेंगे कि मेंडल का वर्क जो था आज भी हम वही मानते हैं जेनेटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन उस समय क्यों नहीं ये एक्सेप्ट हुआ था, ठीक है। अब देखिए, मैंने आपको कहा था कि मेंडल ने बहुत ही सही लॉज दिए थे, तीन लॉज थे, हम आगे पढ़ेंगे वो भी, लेकिन शुरुआती समय में 16 साल तक तो बिल्कुल ही एक्सेप्ट नहीं हुआ, जब तक वो जिंदा थे तब तक तो नहीं हुआ, उनके मरने के 16 साल बाद तक भी एक्सेप्ट नहीं हुआ था। इसके क्या कारण थे? तो reasons for non acceptance for Mendel's work, ठीक है, क्यों नहीं एक्सेप्ट हुआ था। पहला point, the work was not published properly.
अब देखिए, जैसे हम डॉक्टर्स अगर हम कोई केस करते हैं, अगर ये केस काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है, इंटरेस्टिंग होता है, जो कि बहुत पहले नहीं देखा गया है, तो हम क्या करते हैं, इसको जर्नल्स में प्रिंट करवाते हैं, ठीक है। उस केस के ऊपर स्टडी करके उसके पॉइंट्स, उसके फोटोग्राफ्स, ये सारा कुछ डाल के उसे बड़े-बड़े जर्नल्स में, या तो नॉर्मल जर्नल्स आते हैं या तो इंटरनेशनल जर्नल्स आते हैं, सब में हम पब्लिश कराते हैं ताकि लोग उसे के बारे में पढ़ें, जानें, सारा कुछ करवाते हैं। लेकिन ये बहुत ही पुरानी बात है, उस समय प्रिंटिंग प्रेस भी इतने डेवलप नहीं थे, लोकल थे, ठीक है, तो ज़्यादा लोगों तक ये स्टडीज़ पहुँची ही नहीं, ये टेस्ट पहुँचे ही नहीं, तो एक्सेप्ट करना तो बहुत दूर की बात है, ठीक है। तो his work was not published properly, ठीक है। अगला, biologist did not accept it as Mendel was a mathematician. अब देखिए, मैंने आपको बताया था कि मैथमेटिशियन थे मेंडल, ठीक है, लेकिन ये जो काम है ये किस फील्ड से जुड़ा हुआ था, ये बायोलॉजी के फील्ड से जुड़ा हुआ था। तो उस समय में जो बायोलॉजिस्ट थे उनको ये बात हजम नहीं हुई, पची नहीं कि अरे एक मैथमेटिशियन कैसे रिसर्च कर रहा है। तो बायोलॉजिस्ट ने एक्सेप्ट ही नहीं किया मेंडल के काम को, क्यों? क्योंकि वो मैथमेटिशियन थे। एक और प्रॉब्लम थी कि उस समय में डार्विन का काम जो था काफ़ी हॉट फेवरेट था, ठीक है। डार्विन का भी अभी आएगा आपका आगे एवोल्यूशन में, गैलापागोस आइलैंड गए थे, ये सारा कुछ आएगा अभी आगे जाके। तो उस समय ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में था डार्विन का काम, तो इनके काम को तो वैसे ही किसी ने वैल्यू नहीं दी, ठीक है। अगला, अब देखिए हम समझ रहे हैं कि जीन्स, ठीक है, जीन्स हैं वही रिस्पॉन्सिबल होते हैं in passage of this heredity. ये जो कैरेक्टर्स और ये ट्रेट्स जो आगे पास हो रहे हैं, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? माँ बाप से जो कैरेक्टर्स आ रहे हैं वो जीन्स के पास होने की वजह से आ रहे हैं, क्रोमोसोम्स के ऊपर जो जीन्स होते हैं। तो उस समय मेंडल के पास एक तो माइक्रोस्कोप था नहीं, माइक्रोस्कोप उस समय जो था भी वो उतना डेवलप नहीं था, उतना मैग्निफिकेशन नहीं था उसका। तो उन्होंने, मेंडल ने उन जीन्स को फैक्टर्स का नाम दिया। डिस्क्रीट यूनिट्स मतलब जिसका स्ट्रक्चर नहीं देखा हमें, हमें पता नहीं है ढंग से उसके बारे में, ठीक है। तो एक तो सेल के न्यूक्लियस के अंदर, ठीक है, तो एक तो इतना डेवलपमेंट नहीं था माइक्रोस्कोप का और हमने देखा भी नहीं था। तो ये जो इन्होंने टर्म दिया फैक्टर्स, डिस्क्रीट यूनिट, लोगों ने सोचा क्या बोल रहे हैं, ठीक है, तो इसीलिए किसी के समझ नहीं आया। लेकिन जब वो तीन साइंटिस्ट ने रिसर्च की, that is your Hugo de Vries, Correns and Tschermak, तो उनके काम करने के बाद दोबारा से ये एक्सेप्ट कैसे हुआ, क्या-क्या कारण थे जिस वजह से ये बाद में एक्सेप्ट हुआ। तो reason for it to later get accepted, ठीक है। सिलेक्शन ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स, ठीक है। अब देखिए माँ बाप में ही किसी कोई बच्चा लंबा होता है, कोई छोटा होता है, ठीक है। तो ये जो कैरेक्टर्स होते हैं, एक लंबा है एक छोटा है, एकदम कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स हैं। आप बहुत जो लंबा है उसे कोई बौना नहीं कह सकता और जो बहुत ही छोटा है उसे कोई लंबा नहीं कह सकता। तो ये दोनों जो हैं ये एकदम कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स हैं। अब देखिए जैसे किसी इंसान की हाइट है, अगर हमने कहा टॉल और टॉलर, ठीक है, तो किसी एक इंसान के लिए एक कोई सामने खड़ा वो टॉल हो सकता है और वही सेम इंसान किसी और के लिए टॉलर हो सकता है, ठीक है। लेकिन अगर आप बात करेंगे टॉल और शॉर्ट की, तो जिसकी हाइट कम वो तो शॉर्ट ही है, जो लंबा वो टॉल ही है, ठीक है। तो ये एम्बिग्विटी मतलब कंफ्यूजन जो है ऐसा नहीं आता था। उन्होंने जो कैरेक्टर्स चूज किए थे वो एकदम कॉन्ट्रास्टिंग थे, उसमें कोई कंफ्यूजन आने की कोई मतलब ऐसा कोई पॉइंट ही नहीं था, ठीक है। अगला, अ लार्ज सैंपल साइज। मैंने आपको बताया कि वो प्रीस्ट थे, ठीक है, बहुत ही भयानक सा एक स्पेस मिला हुआ था, काफ़ी ज़्यादा कल्टीवेशन हो सकता था और पी प्लांट में एक बार में बहुत सारे सीड्स होते हैं, तो इस वजह से सैंपल का साइज, अभी देखिए जैसे कोरोना बहुत ज़्यादा अभी ज़्यादा चला हुआ है, तो कोरोना में भी मतलब कोई भी चीज़ मान लीजिए वैक्सीन भी बनता है तो बहुत ही लार्ज आबादी पे उसका टेस्ट करना होता है, क्योंकि अगर नहीं हुआ तो लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो यहाँ पे भी जो उन्होंने पॉइंट्स रखे सामने, उसका सैंपल साइज जो था वो बहुत ही बड़ा था, तो इसीलिए सैंपल साइज इतना लंबा था। और अगर सारे लार्ज सैंपल पे अगर सेम ही रिजल्ट आया तो लोगों को एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं बचता कि नहीं ऐसा होता तो कैसा होता, ये ऑप्शंस नहीं बचते, ठीक है। अगला, प्रॉपर डाटा एनालिसिस। एक तो लार्ज सैंपल साइज लिया था, एक फ़ायदा क्या था मेंडल को कि वो मैथमेटिशियन थे, ठीक है। तो ये जो जोड़ घटाव ये सारा कुछ जो वो करना था इन इतने सारे जो केसेस को स्टडी करने में, वो जस्ट because वो मैथमेटिशियन थे इसीलिए जो भी डाटा था उनके पास उसका प्रॉपर एनालिसिस किया था उन्होंने, और इसीलिए लोगों ने उसे अच्छे से एक्सेप्ट किया था, ठीक है। Last point, no use of linkage, ठीक है। अब देखिए ये गलती से हुआ या फिर ये जानबूझ के मेंडल ने किया था। मेंडल अब हमारे साथ जीवित नहीं है, बाद में भी जीवित नहीं, तो उनके मरने के बाद इतना जाके उनका काम एक्सेप्ट हुआ था, तो लोगों को ये उनसे पूछ नहीं पाए लोग। लेकिन उन्होंने जितने भी कैरेक्टर्स लिए थे और जिसकी वजह से जितने भी रिजल्ट्स आए थे उसमें जितने भी कैरेक्टर्स थे, किसी भी कैरेक्टर में कोई भी लिंकेज नहीं था, लिंक्ड नहीं थे। अब अगर आप एक चॉकलेट एक बच्चे को दोगे, दूसरा चॉकलेट आप दूसरे बच्चे को दोगे, तो कोई झगड़े की बात नहीं होगी। लेकिन अगर आप तुमने दोनों बच्चों में एक चॉकलेट दे दिया तो लड़ाई होगी कि नहीं मुझे ये बड़ा पीस ले रहा है, ये मैं छोटा बड़ा, मैं छोटा पीस मुझे दे रहा है, ठीक है। तो आपको लिंक्ड रखना ही नहीं है। बिल्कुल वैसे ही मेंडल ने भी जितनी स्टडीज़ की थी उसमें कहीं कोई लिंकेज का स्कोप ही नहीं था, गलती से हुआ था या तो उन्होंने जानबूझ के ही किया था, ठीक है। सो I hope आपको ये दोनों रीजंस क्लियर हैं। नेक्स्ट अब हम बात करने जा रहे हैं कि वो और भी कोई पौधे उगा सकते थे, लेकिन उन्होंने पी प्लांट को ही क्यों चुना, ठीक है। अब देखिए जो नेक्स्ट सेक्शन की बात हम करने जा रहे हैं कि पाइसम सटाइवम या तो पी प्लांट को ही मेंडल ने क्या-क्या चीज़ें उन्होंने, एक तो देखिए मैंने आपको पहले ही बताया कि वो मैथमेटिशियन थे तो वो जो भी काम करते थे काफ़ी सोच समझ के करते थे, ठीक है। तो उन्होंने ये भी जो स्टडी शुरू की थी कुछ कारणों को दिमाग में रख के ही की थी। तो क्या-क्या कारण थे जिस वजह से उन्होंने इस पाइसम सटाइवम या तो पी प्लांट को सेलेक्ट किया था अपनी स्टडी के लिए, ठीक है। अगला पहला पॉइंट है a life cycle of three to four weeks. अब हमारा जो लाइफ साइकिल है एक नॉर्मल ह्यूमन 70 टू 80 इयर्स, अगर अगले जनरेशन का वेट करते रहे करते रहे, अगर हमने ह्यूमन पे स्टडी की तो 70 से 80 साल वेट करना पड़ेगा नेक्स्ट जनरेशन के आने के लिए। लेकिन ये जो पाइसम सटाइवम होता है या तो ये जो पी प्लांट होता है, इसकी लाइफ साइकिल जो होती है वो 3 से 4 वीक्स होती है, हफ्ते, ठीक है। तो हर 3 से 4 वीक के बाद एक पूरी नई जनरेशन आ जाती है। तो नई जनरेशन आएगी तब तो हम देख पाएंगे ना कि पेरेंट प्लांट से क्या-क्या कैरेक्टर्स आए, जीन्स का कैसे फ्लो हुआ, ठीक है। अगला, self and cross fertilization takes place. अब देखिए क्रॉस फर्टिलाइजेशन आपने ये सब पढ़ा होगा बॉटनी के अंदर, ठीक है। तो अगर हम बात करें cross fertilization, cross fertilization, fertilization एक तो होता है fusion of male and female gametes. तो अगर दो अलग-अलग प्लांट्स के मदद से ये फर्टिलाइजेशन, मतलब एक प्लांट में से मेल पार्ट आया और एक प्लांट में से फीमेल पार्ट आया, तो दो अलग प्लांट से अगर ये गैमेट्स आए तो इस टाइप के फर्टिलाइजेशन को हम कहेंगे क्रॉस फर्टिलाइजेशन। और अगर एक ही प्लांट के अंदर से दोनों मिल जाएं और दोनों के बीच में फर्टिलाइजेशन हो जाए, तो ये हुआ आपका सेल्फ फर्टिलाइजेशन। तो ये दोनों चीज़ें ही आपको मिलेंगी पी प्लांट में, that is self fertilization and cross fertilization. ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें ही होती हैं, इसीलिए कोई दिक्कत ही नहीं है, ऑफस्प्रिंग्स आते ही रहेंगे। अब अगला, मैंने बताया था कि मेंडल का ये स्टडी का बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट था कि उन्होंने कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स को चूज किया था। ठीक है, तो मेंडल ने सात कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स के ऊपर स्टडी की थी, जो कि कहाँ प्रेजेंट था, पी प्लांट के अंदर प्रेजेंट था। ठीक है, तो देखिए दो रिसेसिव कैरेक्टर्स होते हैं, ट्रेट्स होते हैं, एक जो होता है जो कि डोमिनेंट होता है और दूसरा होता है रिसेसिव। डोमिनेंट वो ट्रेट होता है, वो कैरेक्टर होता है जो कि अपने नेचर को बहुत ही, अब देखिए आप ऐसे समझ सकते हैं, एक भाई है एक बहन है, ठीक है, बहन जो है बहुत ही डोमिनेटिंग है अपने भाई के ऊपर, तो वो अपनी सारी बात चला लेगी, अपना कैरेक्टर अच्छे से एक्सप्रेस करेगी, और भाई जो है बहुत ही दब्बू है, रिसेसिव है, ठीक है, तो वो अपनी बातें नहीं मनवा पाएगा और बहुत ही अपने कैरेक्टर्स को शो नहीं कर पाएगा। तो डोमिनेंट ट्रेट वही हो गया बहन वाला, और रिसेसिव हो गया वही दब्बू भाई वाला। ठीक है, तो उन्होंने सात कैरेक्टर्स चुने थे, उन कैरेक्टर्स के दो हिस्से होते हैं, एक डोमिनेंट एक रिसेसिव। ठीक है, तो कौन-कौन सात कैरेक्टर्स थे ये आपको रटना ही, आपको याद होना ही चाहिए। ठीक है, तो पहला है प्लांट हाइट। ठीक है, प्लांट हाइट में जो डोमिनेंट कैरेक्टर होता है, हाइट के ऊपर अगर आप लें तो प्लांट की हाइट अगर टॉल हो गई, लंबा हो गया प्लांट, पी प्लांट, तो ये कैसा कैरेक्टर हुआ, डोमिनेंट जीन की वजह से आया। ठीक है, और अगर उसकी हाइट शॉर्ट हो गई या तो डॉफ, डॉफ मतलब बौना, तो ये कैरेक्टर कैसा हुआ, रिसेसिव। ठीक है, ज़्यादातर जो प्लांट्स थे वो टॉल थे, क्यों? क्योंकि ये डोमिनेंट कैरेक्टर है। ठीक है, अब अगला आपका जो कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर है that is flower position. पौधे के ऊपर फ्लावर कहाँ प्रेजेंट है, उसकी पोजीशन क्या है, इसमें जो डोमिनेंट ट्रेट होगा वो पहला है एक्सिलरी। एक्सिलरी मतलब साइड्स में। ठीक है, एक पौधे में अगर आप ध्यान से देखें तो साइड्स में अगर पी पीज हैं, फ्लावर उसके आ रहे हैं साइड साइड्स में, तो उसे हम एक्सिलरी कहेंगे। और अगर एकदम टिप पे आ रहे हैं तो उसे हम कहेंगे टर्मिनल। ठीक है, अगला जो आपका कैरेक्टर है that is flower colour. ठीक है, डोमिनेंट जो कैरेक्टर होता है जो कि ज़्यादातर आपको फ्लावर्स दिखेंगे पी प्लांट में, वो होगा पर्पल कलर का, और जो कुछ और फ्लावर्स आपको दिखेंगे that is white.
पर्पल जो है वो डोमिनेंट कैरेक्टर है, ट्रेट है, और रिसेसिव है आपका वाइट, ठीक है। अब अगला है पॉड शेप। अब देखिए मम्मी घर में मटर के दाने निकाल रही होती हैं, तो जो पॉड है जिसके अंदर मटर के दाने होते हैं, अगर पॉड पूरा ही पूरा फूला हुआ है, सूजा हुआ है, तो उसे हम इन्फ्लेटेड कहेंगे। और उसी छिलके के ऊपर अगर आपको बीच बीच में गड्ढे दिखेंगे तो उसे कॉन्स्ट्रिक्टेड कहेंगे। तो ज़्यादातर जितने भी पॉड्स थे डोमिनेंट जो थे वो इन्फ्लेटेड, और रिसेसिव क्या हो गया आपका, कॉन्स्ट्रिक्टेड, ठीक है। अगला है आपका पॉड कलर। जो छिलके का रंग होता है जिसके अंदर मटर के दाने होते हैं, अगर वो ग्रीन कलर का हुआ तो ये डोमिनेंट कैरेक्टर है। ज़्यादातर छिलके, मैक्सिमम छिलके आपको ग्रीन ही मिलते होंगे, इसीलिए डोमिनेंट, ठीक है। अगला, अगर ये जो पॉड है, कवरिंग है जिसके अंदर मटर के दाने होते हैं, अगर वो येलोइश कलर का है तो वो कैरेक्टर क्या हो गया, रिसेसिव। अगला है सीड शेप, अंदर में जो दाने हैं मटर के, अगर वो राउंड है तो ये डोमिनेंट ट्रेट हुआ, और अगर वो पिचका हुआ सा छोटा सा है, रिंकल्ड, ठीक है, तो इसे ये कैसा कैरेक्टर ट्रेट हुआ, ये वो आपका रिसेसिव, ठीक है। अगला है सीड कलर। सीड कलर तो जो ये दाने हैं मटर के, अगर वो येलो कलर के हैं, येलोइश, लाइट येलोइश, तो ये डोमिनेंट है, और अगला रिसेसिव है अगर, तो वो ग्रीन होगा। देखिए पॉड कलर और सीड कलर में जस्ट ऑपोजिट है, ये अच्छे से याद करेंगे, कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है। अगला है आपका पॉइंट जो पाइसम सटाइवम को चूज करने का। तो जो सीड्स होते हैं ये मटर के, ये डॉर्मेंसी नहीं शो करते। अब देखिए क्या हुआ, जर्मिनेशन हो गया, लेकिन जो ये सीड्स हैं अच्छे से ग्रो नहीं कर रहे, डॉर्मेंट मतलब क्या, कुछ समय ना वो रेस्टिंग स्टेट में चलेगा, ठीक है। ज़्यादातर पौधों में ये होता है, ठीक है। अब कोई कोई पौधे जो होते हैं, जैसे आम का अगर आप देखें तो साल भर वो नहीं ग्रो करता, लेकिन ये जो पी प्लांट है ये डॉर्मेंसी शो ही नहीं करते, ठीक है। तो आपको लगातार मिलता रहेगा ऐसा कि मतलब पौधे में आपको ऐसे सीड्स जर्मिनेट करते हुए दिखते रहेंगे, ठीक है। अगला, number of seeds are more, ठीक है। जितने भी सीड्स मैंने आपको बताया कि एक तो लार्ज नंबर में सीड्स मिलते हैं, तभी इतने सारा मतलब ऑप्शंस होते हैं जिनके ऊपर स्टडी हो सकती है। तो जो ये सीड्स का प्रोडक्शन होता है, एक तो एक पॉड के अंदर कितने सारे मटर के दाने हो जाते हैं, तो सीड्स का जो नंबर होता है काफ़ी ज़्यादा होता है एज कंपेयर्ड टू all the other plants. ठीक है, तो सीड्स का नंबर ज़्यादा है तो नंबर ऑफ केसेस स्टडी करने के लिए भी ज़्यादा होते हैं। ठीक है, तो आज जो अगला पार्ट हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, हम कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स ले रहे हैं। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट टर्म्स के बारे में हम बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये चैप्टर में आपको ये काफ़ी बार मिलते रहेंगे। ठीक है, तो हम अभी ही शुरुआत में ही डिस्कस कर लेंगे। आज की क्लास में भी कुछ लेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हम नेक्स्ट क्लास में भी कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए हम जानते हैं, next will talk about some important terms जो कि आपके जेनेटिक्स से रेलेवेंट है। ठीक है, अब चलिए, मैंने आपको बताया था हमने ये टर्म्स पहले भी डिस्कस कर रखे हैं, बट फॉर रिविजन सेक कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। इस चैप्टर में काफ़ी बारी आते रहेंगे तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। ठीक है, अब देखिए हमारे बॉडी के अंदर, अब देखिए सेल से बने होते हैं हम। सेल जो है वही basic structural and functional unit होता है। तो उन सेल्स के अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, उस न्यूक्लियस के अंदर ही क्रोमोसोम्स होते हैं। ठीक है, तो उस क्रोमोसोम्स के ही ऊपर जीन्स होते हैं। सीक्वेंस याद रखिए, सेल से हम बने होते हैं, सेल्स के अंदर न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम्स होते हैं, क्रोमोसोम्स के ऊपर ही जीन्स होते हैं जो कि इस हेरिडिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो ये जो क्रोमोसोम्स होते हैं ह्यूमन बॉडी के अंदर 23 पेयर्स होते हैं, याद होगा आप लोगों को। ठीक है, 23 पेयर्स हैं, मतलब क्या टोटल कितने हो गए, 46, 46। ठीक है, तो ये जो टोटल क्रोमोसोम्स हैं इनका नंबर जो है टो, मतलब टोटल होता है आपका 46, that is 23 pairs. तो ये दो प्रकार के क्रोमोसोम्स होते हैं हमारे बॉडी में, एक होता है ऑटोसोम्स और दूसरा होता है सेक्स क्रोमोसोम्स। ऑटोसोम्स जो होते हैं सेक्स क्रोमोसोम के अलावा जितने भी क्रोमोसोम्स होते हैं, अब देखिए आप कहेंगे कि मैम सेक्स क्रोमोसोम का काम क्या होता है। सेक्स क्रोमोसोम्स जो होते हैं ये सेक्स डिसाइड करते हैं ऑफस्प्रिंग का, कि ये मेल होगा या तो ये फीमेल होगा। लेकिन और जितनी भी चीज़ें होती हैं बॉडी के अंदर, जैसे जैसे कि आपका आई का कलर, बॉडी का कलर, हेयर का कलर, हाइट, ये सारा कुछ जो डिसाइड होता है, इसको डिसाइड करने वाले होते हैं ऑटोसोम्स। और जो मतलब सेक्स होता है ऑफस्प्रिंग का, मेल होगा या तो फीमेल होगा, इसको डिसाइड करते हैं कौन से क्रोमोसोम्स, सेक्स क्रोमोसोम्स। ठीक है, तो chromosomes other than sex chromosomes उन्हें हम क्या कहेंगे, ऑटोसोम्स। सेक्स क्रोमोसोम और ऑटोसोम्स दोनों ही क्रोमोसोम्स जो होते हैं वो पेयर्स में एग्जिस्ट करते हैं। ठीक है, तो जो ऑटोसोम है it exist in pairs and each of which has the same form. ठीक है, पेयर में एग्जिस्ट करते हैं मतलब क्या, जोड़े में होते हैं, दो क्रोमोसोम साथ में जुट के एक ऑटोसोम का पेयर बनाते हैं। तो ये जो जितने भी क्रोमोसोम है एग्जिस्ट करते हैं पेयर्स में और दोनों का सेम शेप होता है। सेक्स क्रोमोसोम अलग अलग होता है। मेल का जो वाई है वो अलग होता है शेप का एज कंपेयर टू एक्स, ठीक है, लेकिन इनका फॉर्म भी एकदम सेम होता है। अगला, it control somatic traits. Somatic traits अभी आपको बताया था, hair colour, body colour, eye colour, eye size, height and so on, ठीक है। तो ये जितने भी सोमैटिक ट्रेट्स होते हैं हमारे बॉडी के अंदर, इसको कौन कंट्रोल करता है? ऑटोसोम्स कंट्रोल करते हैं, ठीक है। तेईस टोटल तेईस पेयर्स होते हैं हमारे बॉडी में क्रोमोसोम्स के। तो आखिरी वाला जो होता है वो सेक्स क्रोमोसोम होता है। तो एक माइनस कर दीजिए ट्वेंटी थ्री पेयर्स में से, तो कितने बचे? बाईस पेयर्स। तो जो बाईस पेयर्स बचे वो क्या होंगे? ऑटोसोम्स, ठीक है। तो twenty two pairs of autosomes exist in humans, ठीक है। I hope ये क्लियर है आपको। अब अगला जो आपके क्रोमोसोम्स का टाइप है that is your sex chromosomes, ठीक है। तो सेक्स क्रोमोसोम्स नाम से ही क्लियर होना चाहिए। नंबर क्या होगा इसका? एक सिंगल पेयर, ठीक है, जो आखिरी वाला आता है। इनका काम क्या होता है? जो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हुआ है उसका सेक्स डिटरमाइन करना कि मेल है या तो फीमेल है, ये डिसाइड करना, यही काम होता है, ठीक है। अगला, sex chromosomes, these are the chromosomes which determine sex, male और फीमेल, ठीक है। इनका जो नंबर होता है एक पेयर होता है, तो a single pair of chromosomes exist in humans. Humans में एक सिंगल इकलौता पेयर जो है वो सेक्स क्रोमोसोम्स का एग्जिस्ट करता है। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं, डिप्लॉइड। डिप्लॉइड क्या होता है? डिप्लॉइड, अब देखिए, जिस भी ऑर्गेनिज्म के बॉडी में या जिस भी सेल्स के अंदर दो कंप्लीट सेट होता है क्रोमोसोम का, मतलब 46 प्रेजेंट हैं, तो उस टाइप के ऑर्गेनिज्म को हम क्या कहेंगे? डिप्लॉइड। तो डिप्लॉइड को हम कैसे रिप्रेजेंट करते थे? टू एन। ये हमने लास्ट चैप्टर्स में भी बहुत अच्छे से किया है, I hope आप लोगों को याद है। तो डिप्लॉइड क्या होता है? Cells with two complete set of chromosomes, ठीक है, टू एन, ठीक है। हमारे बॉडी के जितने भी सेल्स हैं सारे डिप्लॉइड ही हैं। बस इकलौता याद करिए, जो मेल गैमेट बनता था वो हैप्लॉइड था और जो फीमेल गैमेट बनता था वो भी हैप्लॉइड था, ठीक है। एक सेट ऑफ क्रोमोसोम था बस उसमें। तो हैप्लॉइड, इसको हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं। इसके ऐसे सेल्स जिनके अंदर एक सिंगल सेट होता है क्रोमोसोम्स का, उस टाइप के हम सेल्स को क्या कहेंगे? हैप्लॉइड, ठीक है। और एन, ये कौन से हुए? डिप्लॉइड का एग्जाम्पल, जितने भी सेल्स हैं बॉडी में हमारे वो सारे डिप्लॉइड होते हैं, दो कंप्लीट सेट होता है क्रोमोसोम्स का। और अगर एक सिंगल सेट होता है क्रोमोसोम्स का वो याद करिए, रिडक्शनल डिवीजन जो कि मियोसिस से बना था। तो रिड्यूस होके हाफ सेट मेल से आता था, हाफ सेट फीमेल से आता था। तो वो जो होते थे सेल्स, गैमेट्स बेसिकली, वो क्या होते थे? हैप्लॉइड। अब चलिए आज की क्लास में हम यहीं तक करेंगे। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम कुछ और इम्पोर्टेंट टर्म्स के साथ डील करेंगे। जीन्स क्या होते हैं, एलिल्स क्या होते हैं, dominant, recessive, homozygous, heterozygous, filial, crossing over, ये सब सारे चीज़ें क्या होती है, प्यूनेट स्क्वायर, ये सारा कुछ समझेंगे हम नेक्स्ट क्लास में। ये बाकी टर्म्स को जानेंगे और हम मेंडल के तीनों लॉ के बारे में पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तो आई होप आज हमने जितना कुछ भी किया है आपको क्लियर है, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। So that's all for today, thank you very much, study well and take care.